अब देखिए यूज यूक्लिड एल्गोरिथम, हमें फिर से HCF निकालना है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले तो HCF ही निकालेंगे। तो देखिए बड़ा नंबर कौन सा है, तो वन डबल फोर और फाइव बड़ा है is greater than one one nine zero. तो इसीलिए हम क्या करेंगे, पहले वन वन नाइन जीरो से उसको डिवाइड करेंगे। तो वन वन नाइन जीरो और इसको डिवाइड करते हैं वन डबल फोर फाइव, तो कितने बार में, एक ही बार में होगा। तो वन वन नाइन जीरो, पाँच में से जीरो गया पाँच, उसके बाद यहाँ पे चौदह में से नौ गए तो बचेगा हमारे पास पाँच, ठीक है। और यहाँ पे देखो ये एक कैरी हो गया था तो तीन में से एक गया तो बचेगा दो, और ये तो खत्म ही हो गया। अच्छा आप देखिए यहाँ पे, यहाँ फिर से चेक कर लो, गड़बड़ नहीं होना चाहिए। फाइव जीरो जा जी, पाँच में से जीरो गया पाँच, चौदह में से नौ गए पाँच, और चार में से एक कैरी हो गया था तो यहाँ पे तीन में से एक गया तो दो, ठीक है। अब मुझे इससे डिवाइड करना है वन वन नाइन जीरो को, ठीक है। तो यहाँ पे कितने बार में होगा, ये पांच बार में, और उसके बाद पाँच दूना दस, पच्चीस पच्चीस, पांच बार में ज़्यादा हो जाएगा, चार बार में। तो यहाँ पे पाँच चौका बीस के जीरो और दो, पाँच चौका बीस और दो बाईस के दो, दो कैरी, और यहाँ पे पाँच चार दूना आठ और दो दस। तो यहाँ पे देखो ये बचेगा जीरो, नौ में से दो गए तो बचेगा सात, और यहाँ पे देखो एक में से जीरो गया तो बचेगा एक, ठीक है। तो यहाँ पे ये एक सौ सत्तर रह गया। अच्छा अब एक सौ सत्तर से दो सौ पचपन को भाग देंगे तो फिर से एक ही बार में होगा, तो ये एक सौ सत्तर हो गया। अब यहाँ पे देखो ये हो गया तीस और पचास, तो ये पचासी, और इसको एक सौ सत्तर से एक सौ सत्तर को देंगे तो पचासी दुना आठ दुना सोलह और दो, दो बार में एक सौ सत्तर, ठीक है। तो यहाँ पे HCF क्या आ गया हमारे पास, ये। अब देखिए इसको मैं लिख लेता हूँ पहले यूक्लिड के टर्म में। तो यहाँ पे सबसे पहले है वन डबल फोर और five is equal to one one nine zero और मल्टीप्लाई वन और प्लस में दो सौ पचपन, ठीक है। यहाँ वन वन नाइन जीरो यहाँ पे बराबर में दो सौ पचपन और गुणे में कितने बार में, चार बार में, और प्लस में एक सौ सत्तर। यहाँ पे देखो दो सौ पचपन बराबर में एक सौ सत्तर और गुणे में ये एक और प्लस में पचासी।
और यहाँ पे देखो 170 बराबर में पचासी और गुणा में दो और प्लस में zero. So this is what, this is HCF, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपको ये HCF समझ में आ गया। अब देखो HCF जब समझ में आ गया तो मुझे इसमें एक्सप्रेस करना है। तो यहाँ पे देखो ये मैं तीन इक्वेशन मानूंगा, ये मेरा फर्स्ट, ये मेरा सेकंड और ये थर्ड। जिस स्टेप में मेरा ये HCF आया उससे ऊपर सारे इक्वेशन का जरूरत पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा किस तरीके से करेंगे। तो सबसे पहले क्योंकि मुझे 85 को एक्सप्रेस करना है तो पहले मैं 85 लिख लेता हूँ। क्या लिखेंगे, HCF of one double four five and one one nine zero is 85। तो इसीलिए फ्रॉम इक्वेशन थर्ड, थर्ड से क्या होगा 85, 85 इज इक्वल टू कितना होगा, तो ये पूरा इधर आएगा इक्वल टू के इधर, तो कितना हो जाएगा 255 और माइनस में 170 और इनटू में 1। तो देखो ना मुझे 255 चाहिए, मुझे किस टर्म में एक्सप्रेस करना है वो भी मैं लिख लेता हूँ। यहाँ पे मुझे ये एक्सप्रेस करना है, देखो 1190, 1190p और प्लस में 1445q, इस टर्म में मुझे एक्सप्रेस करना है। तो यहाँ पे जो भी ये नंबर्स हैं इसको हमेशा हम वेरिएबल के टर्म में मानेंगे। तो ये ना मुझे 255 चाहिए ना मुझे 170 चाहिए, मुझे ये दो नंबर्स चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इससे ऊपर वाले स्टेप में 170 की वैल्यू मिल जाएगी, वो क्या मिलेगा, ये पूरा। तो 170 की वैल्यू पहले पुट कर देते हैं, देखिएगा कैसे। तो इसको तो 255 ही रहने देंगे, या फिर ये भी अगर आप एक ही स्टेप में कर सकते हो तो कर दो, वैसे नहीं कर पाओगे, कंफ्यूजन हो जाएगी। तो इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, पहले यहाँ से मैं 170 की वैल्यू पुट कर रहा हूँ। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस में 170 की वैल्यू पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा ये 1190, और ब्रैकेट में जरूर डालना 1190 माइनस में 255 और इनटू में 4, ठीक है। ये कहाँ से आया, तो from equation third, third equation से आया, ठीक है। अब मैं पहले इसको सिंप्लीफाई कर लूं, क्योंकि ये दो, 255 को क्या मानना था मुझे, वेरिएबल मानना था। देखिएगा कैसे, तो ये क्या हो जाएगा 255 माइनस में, यहाँ पे देखो मल्टीप्लाई 1 था तो उसको नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, 1 से करने पे ये ऐसे ही रहेगा। तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, ये माइनस वन वन नाइन जीरो और ये माइनस माइनस ये प्लस 255 इंटू में 4। अब देखो ये दोनों सिमिलर टर्म हो गए, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा 255 और इंटू में 4 और 1 कितना हो जाएगा 5, और माइनस में 1190, कुछ नहीं है तो मल्टीप्लाई 1, ठीक है, लिख सकते हो आप। अब यहाँ पे देखो मुझे 1190 तो चाहिए बट मुझे 255 नहीं चाहिए, तो 255 देखिए यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन से, इसमें से 255 की वैल्यू पुट कर देंगे। तो देखो तो 255 कितना है मेरा, तो ये one double four five, one double four five और माइनस में क्या होगा 1190 मल्टीप्लाई 1, 1190 मल्टीप्लाई 1, इसको एक ब्रैकेट में रखो ये 255 की वैल्यू और मल्टीप्लाई 5 माइनस 1190 मल्टीप्लाई 1, ठीक है। अब इसको मुझे सिंप्लीफाई कर देना है, आ जाएगा एक्सप्रेशन। देखो 5 से मल्टीप्लाई करने पे one double four five multiply five minus में one one nine zero multiply five one जा फाइव माइनस में 1190 मल्टीप्लाई 1। अब देखो ये दोनों जो है ये सिमिलर टर्म है, अगर मैं 1190 को वेरिएबल मानूं और दोनों माइनस में है तो कोफिशिएंट्स क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। तो one double four five multiply five minus में one one nine zero multiply five plus one ये 6 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्योंकि मुझे प्लस में एक्सप्रेस करना था तो यहाँ पे देखो, और ये चीज मेरा इसको पहले लेना है, तो ये कैसे लिख सकता हूँ, ये देखो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, 1190 मल्टीप्लाई माइनस सिक्स और प्लस में one double four five multiply five, ठीक है। यहाँ पे देखो ये साइन माइनस था तो ये माइनस इसके साथ चला जाएगा, तो 1190 मल्टीप्लाई माइनस सिक्स और प्लस में ये तो प्लस में है ही one double four five multiply five. तो इससे देखो क्या मिला, इस फॉर्मेट में मिल गया। 1190 पहले चाहिए था, 1190 का जो कोफिशिएंट है वो p है, तो यहाँ पे p की वैल्यू माइनस सिक्स आ जाएगी और वो q है। तो मैं यहाँ क्या लिख सकता हूँ, 1190p और प्लस में one double four five Q। तो कंपेयरिंग कोफिशिएंट्स या comparing both side, on comparing both side, तो क्या हो जाएगा, p की वैल्यू हमारी माइनस सिक्स आ गई और q की वैल्यू हमारी 5 आ गई, और HCF जो था, HCF of 1190 and 1445 क्या था वो, तो 85, और उसे हमने एक्सप्रेस कर दिया 1190 मल्टीप्लाई माइनस सिक्स और प्लस में one double four five multiply five. अब देखो इसको आप सॉल्व करोगे तो आपको 85 मिल जाएगा।
ठीक है, तो इस तरीके से बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये।